जैहिन साथियों साथियों अभी के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं टॉप 20 सेलेक्टेड कोश्चन्स पूर रेलिवे एक्जाम 2024 का सेट नमबर 29 सेट नमबर 29 इस लिए साथियों क्योंकि हम लोग ने सेट नमबर 28 तक पहले सभी को कम्प्लीट कर लिया है जो भी केंडिय कोश्चन्स आप लोग के लिए डाले गए हैं जो की डेलिवे में बार बार कुछे गए कोश्चन रहता है साथियों जैसे एक्जाम्पल के दौर पर आप लोग पहला ही कोश्चन देख लेजिए प्रक्रितिक गैस यानि की नेशुरल गैस का सवर्व प्रुभु घटक है तो यह आप लोग का आरजे में कोश्चन पूछा हुआ था तिक इसी परकार से हमारा टोटल भीशो पूश्चन रहता है सांथी ओ जैसे देख सकते हैं आप लोग के लिए क्लासे को बाच करिये और अपने स्यारी को मजबूत करिये साथ हो चले तो अभी क्लास को स्टार्ट के जाए तो हम लोगा जब पहला नमबर कोशन है वो का रहा है प्रक्रितिक गैस यानि कि नेचुरल गैस का सवर्व प्रूब मुग घटक है और यह कोशन हमने कल आप लोगों को सभी कंड्रेश को होंबर्क दिया था बहुत सारे भाईयों क यहां पर जो है राइट एंसर आया है बहुत सारे कंड्रेश है जिनका सही एकदम सड़िक जवाब लोगों का आया है तो बतलादे हमारे साथियों इसका सही एंसर हो जगा आप लोग का मिथेन आप्सन नमबर ए इस दर राइट एंसर कल यह आप लोग के लिए होंबर्क हम किन इमने लिखित में से किसने रासायनिक्स और नियोजग के दो महतपुने नियोमों की अस्थापना करके रासायन विज्ञान की नियू रखे थी किसने रखे थी बतलाईए एलपी टेकनिसियन में यह कोशन पूछा हुआ था 2018 में अन्रेश्ट डादरफोर्ट ने डेमो क क्रिश्ट ने या फिर जोसेफ एल प्राउट्स ने या फिर एंटोनी एल लेवोजीयर ने किसने रखे थी बतलाईए आप लोग राइट इंसर बतलाईए के साथियो टेकनिसियन में पूछा हुआ कोशन ही आप लोग का और यह इस बार भी का भी बीबी आई कोशन रहेग कि दो महत्यपूर्ण नियोमों की अस्तापना करके रचायन विज्ञान की नियुव रखी थी राइट एंसर आप्जियन नमबर डी इस दार राइट एंसर एंटोनी एल लेवोजीयर ने रखी थी द्यान रखे एंटोनी एल लेवोजीयर ने रखी थी नेक्ष कोशन करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल ऐकन जरूर दबा दीजेगे साथियो थार्ट नमर कुशन है इलेक्ट्रॉन जो परमानू का एक घटक है किसने खोज की इलेक्ट्रॉन जो की परमानू का एक घटक है उसकी किसने खोज की थी बतला यह NTPC में कोश्चन ही पुछा हुआ है जेजे थॉम्सन जेम्स चैडविक मैक्स फ्लैक या फिर रदर फोर्ट राइट एंसर क्या होगा साथियो जो भी करेंश हमारे चैनल को बाच करें प्लीज हमारे वीडियो को सेर्स जरूर से जरूर करिएगा भाई अपने अब आप लोगको लिए हम होमबर्ग सबसे पहले बतला दे तो चलिए फोर नंबर हम लोग देखेंगे ही सबसे पहले जिस कोशन का सभी कंडियरेश्ट को जवाब देना है वो कोशन आप लोग देख लिए कौन सा कोशन है देखिए हम सभी कंड्रेट्स को दिखा दे रहे हैं देखिए साथियो ये आप लोग का होमबर्ख है इसका जवाब आप सभी कंड्रेट्स को देना है ठीक है ध्यान लखेगा परमानविक ना भी किसने खोजा था बतलाईएगा सभी कंड्रेट्स के लिए बे अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं देख लेते हैं अपना इस्टार्ट करते हैं फोर नमबर कोश्चन से थ्री तक हम लोग का कम्प्लीट हो चुका है आप सभी को भाईयों को हम हम्पर्ग दिखला दिए कि कौन सा आप लोग सभी को जो है किसका राइट इंसर देना है सा दिखा भी हैं आप लोगका अप्'s है माक्स प्लैक अप्षान नमबर भी जैंप्स-कलर्क-मक्सवेल या फिर ऑप्ष्ण बतला यह राइट एंसर क्या होगा साथियों तो बतला दें आप लोगों हमारे छोड़े भाईयों कि रेडियो सक्रियाता का अविस्कार जो है यह किस ने किया था तो सही एंसर हो जाएगा ऑप्शन नबर सी इस दर राइट एंसर हैंडी वेकूरल ने किया था ध्यान लेके हैंडी वेकूरल ने किया था नेस्ट कोस्चन फाइफ नंबर कोस्चन कर रहा है हमारे छोटे भाईयों कि निमने लिखित में से कौन सा नियम गैसों से सम्मंधित नहीं है कौन सा नियम गैसों से सम्मंधित नहीं है बतला ये सातियों और राइट एंसर क्या होगा जोभी के इंडेच्ट वीडियों को वाज करें हैं उसे आगर करेंगे आप famil एक साइड करिए हमारे इνसर को एक साइडеты करिए लाक्ट मैं अब मैच करके आप लोग बता ये का कितना सही होता आगर नियमनलिuğ नियमनले लिखित में से गैसों से समधित नहीं है तो तो फेराडे का नियम जो है यह गैसों से समंधित नहीं है option number D is the right answer next question six number question six number question कर रहा है हमरे छोटे भाईयों कि निमने लिखित में से कौन सा कथन गलत है इन चारों में से जो है कौन सा कथन गलत है बतला यह ALP technician का question है ठोस पदार्थों का अकार अनिश्चीत होता है ठोस पदार्थों का आयतन निश्चीत होता है ठोस पदार्थ कटोर होते है या पर ठोस पदार्थ लगबग option Pidnia होती है बतला यह right answer क्या होगा निमने लिखित में से कौन सा कथन गलत है तो सही answer हो जाएगा हमारे छ जोस्तों कि उस प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है जिसमें ठोस्पदार्थ को गरम करने पर सीधे वह गैसिया वस्ता में बदल जाता है बताइए किस नाम से वियोजन से विलियन से धर्वापातन से या फिर वास्पी करन से बताइए साथ हो राइट एंसर क्या होगा उ प्रकिरिया को किस नाम से जाना जाता है जिसमें धोस्ट पदार्थ को गरम करदे पर सीधे वह गैसी या आवास्ता में बदल जाता है तो आप लोग के सही एंसर हो जाएने हमारे छोड़े भाई अप्शन नमबर सी इस दा राइट एंसर उधर में पातन और ये कोश्चन साथ यह भीवी एई कोश्चन है इससे आप लोग ध्यान रखे आप लोग से निवेदन है आप लोग प्लीज इसका स्क्रीन सोट ले ले और इस कोश्चन के एक अलग नोटस में बना ले साथ हो नेक परिवर्टित करने की प्रकिरिया है बतला यह क्या है एंटीपिची का कोश्चन है उद्रवय पातन है वास्पिकरन शंगरन या फितर परिश्षोधन बतला यह राइट एंसर क्या होगा दोस्तों डैस मदवर्तित अरल आवस्था में परागमन के बीना किसी तत्व को प्रत्यक्षिरूप से ठोस से गैस आवस्था में परिवर्तित करने की प्रकिरिया है क्या है साथ यों शही अंसर हो जाएगा option number B वास्पी करण है ध्यान रखें वास्पी करण इसका सही अंसर होगा नेक्सकिक नायन नमपर करें दोस्तों कि समान्य था पदार्थ की अवस्ता में भ Lazar को सामिल नहीं American में के बाद जो है में के बाद आप लोकी यहां पर हम बतला दीव है में के बाद कोर्शन में beetle चार ईंचाहिए से यह बतलाना है देखे सही मैंने में कुश्चन जो होगा हम आप लोग के लिए पढ़ रहे हैं इसको थ्वर ध्यान रखे समान नियता पदार्थ की अवस्था में भौतिक वर्गी करण में डैस डैस अवस्था को सामिल किया जाता है बता यह कौन सी अवस्था को सामिल किया आप्शन नमबर B इस दराइटें सर कुलाइडर नेक्स्ट कोश्चन टेन नमबर कोश्चन का रहे हैं हमारे छोड़े भाई कि निमने लिखित में से कौन सा कथन गलत है निमने लिखित में से कौन सा कथन गलत है एलपी सीबिटी वॉन का आप लोग के यह कोश्चन पुछ कण बहुत छोटे होते हैं राइट एंसर क्या होगा निम्ले लिखित में से कौन सा कथन गलत है तो हम पतलाजे आप लोग को साथ ही हो जो कथन इन चारों में से गलत है वो कथन है आप लोगों का आप्षान नमबर A पदार्थों के कण इस्थीर आवस्था में होते हैं ये राइट एंसर नेक्ट कोशन 11 नमबर कर रहा है दोस्तों 11 नमबर कोशन क्रोमेटोग्राफि की तक्निक का प्रयोग होता है क्रोमेटोग्राफि की तक्निक का प्रयोग होता है और भी NTPC का कोशन है रंगीन पदार्थों के पहचान करने में पदार्थों की संदचना निर् करने में है क्रोमेटोग्राफिक की तक्निक का प्रेयोग होता है बतला ये किसमे होगा जलग करने में होता है option number D is the right answer next question कर रहा है निम्री लिखित में से किसे अन्य पदार्थ में नहीं बाटा जा सकता है बतला यह इन चारों में से किसे जो है अन्य पदार्थ में नहीं बाटा जा सकता है TCS प्रटन पर दाजी कोश्चन है और TCS आप लोगा लिवे भी अभी दख पहले कंड़क्ट कराया है ठीक है इस बार भी आप लोगा TCS कराने वाला है ठीक है तो बतला यह राइट एंसर क्या हो जाएगा तो बतला दे हमारे मीत्र जिसे अन्य पदार्थ में नहीं बाटा जा सकता है वह आप लोगा एटम है ओप्सन नमबर बीज दर राइट एंसर एटम ठीक है नेक्स कोशन थर्टी नमबर थर्टी नमबर कोशन कर रहा है हमारे च्छोटे भाई कि कौन अधात्वी खनीज है बतला ये अधात्वी खनीज इन चारों में से कौन सा है मैगरीज, मैगरीशियम, सिलिका या फिर वक्साइड राइट एंसर क्या होगा आप लोग का कौन अधात्वी खनीज है तो बतला दे हमारे च्छोटे भाई सही एंसर हो जाएगा आप लोग का सिलिका ओप्सन नमब बिख्यानिक ने पदार्थ की 5 वी अवस्था के लिए कुछ गंणा की थी बतलाये निमने लिखित में से किस वी अवस्था के लिए कुछ गंणा की थी तो दिखेस यह又न का अप लोगा, राइट एंसर क्या होगा होमिभाबा, बिक्रम सारा भाई, शिविर अमन या फिर सत सतेंद्रेनाथ बोस तो बतलादे है हमारे छोटों मित्रों कि निमने लिखित में से किस बिज्ञानिक ने पदार्थ के पाचिवी आवस्ता के लिए कुछ गण्णा की थी राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन अबर डी सतेंद्रेनाथ बोस ने की थी करायये 50 नंबर कोर्शन भाईयो कि परमाण्विक नाभिक किस ने खोजा था र्रदरफोड डॉल्टॉर्टों ऑल्इस्टिन या फिर थॉम्षन राइट अंसर क्या होगा परमाण्विक नाभिक जो है या किस ने खोजा था तो सही अंसर हो जागा हमारे छोटे भाईयों आप लोग के लिए होंबर्ग दिये थे नहीं यार हम इसका एंसर बतला दिये चलिए आज आप लोग का किस्मत अच्छा था होंबर्ग कुछ भी नहीं मिला आप लोग को करा है एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी जे नहीं आप लोग आप लोग का होमवर्क रहेगा अब गलती से उसका जवाब हम आप लोग को बतला दिए इसका आप लोग का हमवर्क रहेगा राइट एंस सभी कंडियों पतलाएगा चलिए आगे बढ़ता है सेवेंटी नम्ब कोश्चन को देख लेते हैं हम लोग कवर करते है करा oilаменCmenty number पर्माणु में कच्छों को भरने का करम नियंत्रीत होता है बई सते हो चानल willen पर बतलादे साथ हो, पर्मानु में कच्छो को भरने का करम जो है, यह नियंतरीत होता है, ओप्सन नमबर, यह सही है सरो जाएगा, और बाउसिदान्द के द्वारा नियंतरीत होता है, ध्यान लगे इसे, सितारों में पलाजमा, सितारों में पलाजमा बनने का कारण है, बता यह क्या होगा, सितारों में पलाजमा बनने का कारण है, राइट एंसर क्या होगा, उच्छे दाप, कम तापमान, मदे तापमान, उच्छे तापमान, सही एंसर हो जागा, साथ हो आप लोग का, उच्छे आपमान होगा, option number D is the right answer, next 90 number, कराय सात्यों 90 number question, सभी ततों के परमानुओं का अकार होता है, सभी ततों के परमानुओं का अकार होता है, RRB, ALP technician के question, वरगाकार, सष्ट कोण, गोलिया, या फिर तरी भूज, सभी ततों के परमानुओं का अकार होता है, सबी ततों के परमानु का आकार होता है सई इंसर होगा गोलिया option number C is the right answer गोलिया सबी ततों के परमानु का आकार जो है यह गोलिया होता है ध्यान रखें next question 20 number कराय साथ यो 20 number question कि निमनी में से कौन सा गैस द्रब और ठोस स्थिती में मुक्त रूप में उपलब्ध होता है बतलाइए बेस्ट question है यह आप लोग का बतलाइए निमनी में से कौन सा गैस जो है वो द्रब और ठोस स्थिती में मुक्त रूप में उपलब्ध होता है बताइए इन चारों में से कौन सा गैस है प्रोट नाम है तो आपलों का सायान सरो हो जागा है में हमारा मित्रों कैश्योटोट द्हान रगेंगा यह द्रबबभ और ठोस इस्तिति में मुगत रूप में उप्लब्द होता है ब्राइट जे प्रेसाथ आज को आम लोग का क्लास खतम हुआ अगर आप लोग को हमारा क्लास अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को सेर करें चैनल पर नहीं बीजट किया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने ना बुलिएगा उसके सांस साथ यो आप लोग को बतलाते हैं हम आप लेट आप लोग को अगर पाना तो उसके लिए विचानल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा चले मिलते हैं नेक्स वीडियो में करेंज आनकर इक साथ जय हिंद जय भारत